Hello everyone, welcome back to our channel South City P C M B. मैं अजीम शमीम, आपका दोस्त, आपका मेंटर, maths की एक नई क्लास के साथ आपके सामने हाजिर है। आज ये हमारी क्लास जो है आपकी आपको काफ़ी दिन बाद मिल रही है, उसके लिए सॉरी, लेकिन अब से हमारी क्लास आपको फिर से लगातार रेगुलर मिलती रहेगी। हम लोगों ने अपने लास्ट क्लास को जहां पे एंड किया था वो था sum sum of n terms of an A P, sum of n terms of an A P, और उसके जो बेसिक फॉर्मूलेज होते हैं उस पर हम लोगों ने दो तीन question किए थे, जो कि सिर्फ बेसिक बेसिक question थे, लेकिन आने चाहिए हम लोग को वो करने, क्योंकि जो हमारा पैटर्न है एग्जाम का उसमें हम लोग को एम सी क्यू वगैरह पूछे जाते हैं, जिसके लिए वो बहुत ही हेल्पफुल होता है। आज हम लोग कुछ आगे उसके सॉल्व करेंगे question, कुछ अपने एक्सरसाइज से question लेके सॉल्व करेंगे। और आज हमारा है ये C T Q two, मतलब सम ऑफ n terms का पार्ट है टू, ठीक है। तो आज भी हम लोग कुछ question करेंगे। एक question मैंने यहां पे लिख रखा है जिसमें कहा गया है कि L, क्या आप लोग भूल गए हैं L क्या होता है? नहीं भूले होंगे, क्योंकि क्योंकि L होता है लास्ट term. L क्या होता है? Last term. S is equal to one forty four, क्या S आपको पता है क्या है? वो है सम, मतलब जब किसी A P को जोड़ा गया होगा उसका जो सम आया होगा वो कितना होगा? वन फोर्टी फोर। और N क्या है? N होता है नंबर ऑफ टर्म्स, मतलब उस A P में कितने टर्म्स हैं। पूछा क्या गया है? A, और A क्या होता है? कहीं भूल तो नहीं गए आप लोग? A होता है फर्स्ट term, है ना। A क्या होता है? First term. तो हम लोग को एक formula पता है कि sum of n term is equal to n upon two bracket में a plus L। क्या हम लोग को ये formula पता है? बिल्कुल पता है। और इस फॉर्मूले से क्या हम लोग a निकाल सकते हैं? बस बड़ी आसानी से निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि हमको सम पता है, हमको n पता है, हमको l पता है। क्या नहीं पता है हमको? A नहीं पता है, बस ये बड़ी आसानी से आ जाएगा, है ना। चलिए करते हैं। एस एन है हमारा one forty four is equal to n कितना है नाइन अपॉन में टू ब्रैकेट में a, a हमको निकालना है, प्लस l, l कितना है ट्वेंटी एट। क्या इतना आप लोग फॉर्मूले से formula पुट कर लेंगे, फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर लेंगे यहां तक? बहुत आसान है, यहां से कुछ ऐसा दिक्कत होनी नहीं चाहिए। अब ये देखिए नाइन और वन फोर्टी फोर, क्या ये दोनों आपस में डिवाइड हो रहे हैं? देख लेते हैं करके। नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा नाइन, बचा कितना? फाइव। फाइव किसके पास गया? फोर के पास। जब फाइव फोर के पास गया तो वो बन गया फिफ्टी फोर, और हमको पता है नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो यानी ये सिक्सटीन हो गया, मतलब वन फोर्टी फोर नाइन से हमारा डिविजिबल है, ठीक। फिर इस टू को क्या करेंगे, इस तरफ लेके आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा sixteen into two is equal to a plus twenty eight. Sixteen into two कितना होता है? होता है thirty two is equal to a plus twenty eight. इस ट्वेंटी एट को इस तरफ लेके आएंगे तो कितना हो जाएगा thirty two minus twenty eight is equal to a, तो ए की वैल्यू यहां से कितनी आ गई? फोर। यही हमसे question में पूछा गया था, यही हमसे question में पूछा गया था।
ये question, ये वाला जो question मैंने किया और इससे पहले जो question किए थे हम लोगों ने, जो हमारे पिछली क्लासेस में आए थे, ये सब थे बहुत ही बेसिक question. मतलब आपको डायरेक्टली दे दिया जा रहा था कि हमको एल दे दिया है, एस दे दिया है, एन दे दिया है। उस जो पहले question किए गए थे उसमें हो सकता है डी दे दिया गया रहा होगा। फिर हम लोग को कुछ ना कुछ find करना था, मतलब पूरे फॉर्मूले में से कोई एक आधा चीज हम लोग को हटा दी गई थी, वो चीज हमसे पूछी जाती थी, बाकी चीजें दे दी जा रही थी। तो अभी तक हमारा बहुत ही बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट चला है इस चैप्टर पे। अब हम लोग क्या करेंगे, कुछ वर्ड प्रॉब्लम भी करेंगे, कुछ केस स्टडी वाले question भी करेंगे। ये जो केस स्टडी मैंने अभी बोला, ये केस स्टडी कोई मां से नहीं आता है, है ना, कुछ चंद्रमा से या चांद वांद से ये इस तरह के question नहीं आते। ये कहां से आते हैं? आपकी बुक से ही आते हैं। जो वर्ड प्रॉब्लम उन्हें लगता है कि हाँ इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है, उसी को बोल देते हैं केस स्टडी। बल्कि ऐसा केस जैसे कुछ है नहीं, है ना। तो कुछ एक आध question उसके भी कर लेंगे, ये नहीं कि आज ही कर लेंगे, मतलब आने वाले क्लासेस में वो भी देख लेंगे। तो आज हम लोग अगला question करने जा रहे हैं आपकी एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री का question नंबर फोर। आप लोग अपनी बुक अपने पास लेके बैठिएगा, उससे आप लोग question देखते रहिएगा। मैं यहाँ पे question लिखूंगा और सॉल्व करूंगा, आपको एक्सप्लेन करूंगा और question आप लोग अपनी बुक से देखते रहिएगा, ठीक है। तो question नंबर फोर करने जा रहे हैं अब हम लोग आपकी एक्सरसाइज एक्सरसाइज यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, कौन सी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं हम लोग, फाइव पॉइंट थ्री का, क्योंकि यही वाली एक्सरसाइज जो है वो आपकी बेस्ड है किस पे, सम ऑफ n terms पर, है ना, सम ऑफ n terms पर बेस्ड है ये वाली एक्सरसाइज। और इससे पहली वाली जो एक्सरसाइज थी वो nth term पे बेस्ड थी, आप लोग जानते होंगे, अब तो तेज भी हो गए हैं, है ना। चलिए देखते हैं, question कह रहा है how many term of an A P. A P यहां पर दे रखा है, एपी दे रखी है यहां पे हमको nine seventeen twenty five, nine seventeen twenty five and so on must be taken to give a sum of six hundred thirty six, यानी सम कितना आना चाहिए, सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स। आप लोग अपनी बुक में देखिएगा ये question. question क्या कह रहा है कि हमारे पास कोई एक एपी है जिसमें नाइन है, सेवनटीन है, ट्वेंटी फाइव है और ऐसे हमारी एपी चलती चली जा रही है, लास्ट term हमको नहीं पता है। लेकिन यह कहा जा रहा है कि इस एपी को जो हम लोग जोड़ते हैं, इस एपी के टर्म्स को जो हम लोग ऐड करते हैं तो आता है सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स। कितना आता है, सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स। तो हमको यह बताइए कि इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। नंबर ऑफ टर्म्स मतलब एन, नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब बोले तो नहीं आप लोग, एन, एन निकालना है हमको यहाँ पे। हमको क्या निकालना है यहाँ पर, एन निकालना है। एक formula तो हमको पता है कि ये होता है सम ऑफ n terms का, लेकिन एक formula और भी तो होता है, S n is equal to n by two, two a plus n minus one into d, है ना। चलिए उसको इस्तेमाल करते हैं। वो formula होता है S n is equal to n by two bracket में two a plus n minus one into d. ये formula होता है सम ऑफ n terms का। कब? जब हमको लास्ट term ना पता हो, जब लास्ट term हमको नहीं पता हो। हमको नहीं पता है, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन हमको बाकी सारी चीजें पता है। इसकी मदद से हम लोग क्या करेंगे, n निकाल लेंगे। लेकिन इस question में आप लोग कहीं ये तो नहीं सोच रहे हैं कि सर डी भी तो नहीं दिया है।
ऐसा किसी के मन में ख्याल आ रहा है? वैसे आना नहीं चाहिए, ये गंदा ख्याल है। ये डी आपको पता होगा क्या होगा, क्या होता है डी? डी होता है next term minus previous term, यानी सेवनटीन माइनस नाइन कितना हो जाएगा ये एट। तो डी की वैल्यू हमको पता है कितनी है, एट। चलिए इस तरह सॉल्व करते हैं। एस एन, एस एन की वैल्यू कितनी दे रखी है, six hundred thirty six is equal to n by two. N हमको निकालना है तो उसको वैसे रहने देते हैं, एन बाई टू ब्रैकेट में टू इंटू ए। अब ए यहां पर कितना है, यहां पर मैं अगर लिख दूं तो ए की वैल्यू कितनी है नाइन, ए की वैल्यू कितनी है नाइन, तो two into nine plus n हमको निकालना है इंटू डी। डी अभी अभी हम लोगों ने ताजा ताजा निकाला है कितना एट, अभी छलनी से छान के एकदम तेल में से निकाला है, कितना है वो एट है, है ना। चलिए ठीक है, अब हम इस टू को इस तरफ ले जा सकते हैं, बिल्कुल ले जा सकते हैं, कौन रोक लेगा। Three hundred six hundred thirty six into two is equal to n into bracket, ये कितना हो जाएगा eighteen plus eight into n, eight n minus eight. यहां पे मैंने इस एट को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कर दिया, eight into n eight n, eight into minus one minus eight, है ना। फिर ये कितना हो जाएगा six hundred thirty six into two is equal to n bracket, ये एटीन है ये एट है, ये दोनों आपस में क्या हो रहा है माइनस हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं तो कितना आएगा टेन आएगा, कितना आएगा ten plus eight n, ten plus eight n. चलिए ठीक है, फिर इधर ही ऐसे लिखते चले जा रहे हैं three hundred sixty six hundred thirty six into, अब इसको इस, इस एन को इस पूरे ब्रैकेट से अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, आएगा ten n plus eight n square. देखिए यहां पे भी टू वाला term है, यहां पे भी टू वाला है, यहां पे भी टू वाला है। टू वाला term से मतलब ये है मेरा कि यहां पे यहां पे यहां पे टू हम कॉमन ले सकते हैं। हम क्या कॉमन ले सकते हैं, टू कॉमन ले सकते हैं, ले लेते हैं टेकिंग टू कॉमन। तो क्या हो जाएगा, अब जब यहां से हमने टू कॉमन ले लिया तो बचा क्या थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स, ये वाला टू कॉमन गया, यहां पे कितना बचेगा फाइव एन प्लस यहां पे कितना बचेगा फोर एन स्क्वायर, होगा कि नहीं होगा। अब सब इस term को इस तरफ लेके चले जाएं तो कितना आ जाएगा four n square plus five n minus six hundred thirty six is equal to zero. क्या कोई ये सोच रहा है ये माइनस सिक्स हंड्रेड थर्टी six कैसे हुआ? देखिए इस चीज को ऐसे ही रहने दिया, इस वाले term को जब उस इक्वल टू उस तरफ लेके जाएंगे तो माइनस तो होगा, तो वही चीज उधर लेके गए तो ये माइनस हो गया, और इधर कुछ नहीं बचा तो वहां पे जीरो कर दिया। ठीक है, आसान है। अब क्या करना है हम लोग को, स्प्लिट the middle term से हमको n की वैल्यू find करनी है। स्प्लिट the middle term करके हमको n की वैल्यू find करनी है। स्प्लिट the middle term आपको आता है, नहीं आता है तो श्रीधर चाल लगा लीजिए, वो भी आप लोग को आता है। क्लास नाइन्थ में इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से आप लोगों ने स्टडी की होगी, है ना। हम यहाँ पे क्या करेंगे कि four into six hundred thirty six पहले करते हैं। क्या करते हैं, a into c, a into c, ये a है ये c है, तो क्या आ जाएगा six hundred thirty six into four, six four जा ट्वेंटी फोर कैरी टू, फोर three जा ट्वेल्व और टू फोर्टीन का four carry one, six four जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव, कितना आया टू फाइव फोर फोर। अब क्या करें, इस टू फाइव फोर फोर का हम लोग ले लें फैक्टर। चलिए मैं इसको इस तरफ करता हूं ताकि सॉल्यूशन में कोई दिक्कत ना आए। हो जाएगा हमारा टू फाइव फोर फोर का फैक्टर, टू वन जा टू टू जा टू सेवन जा टू टू जा, हुआ कि नहीं हुआ? देखिए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वन जा टू सेवन जा टू टू जा, फिर टू सिक्स जा टू थ्री जा टू सिक्स जा, होगा कि नहीं होगा? फिर देखिए टू थ्री जा टू वन जा टू एट जा, फिर टू फिफ्टीन जा, इधर आएगा एक, एक जब इस तरफ गया तो टू नाइन जा। अब वन फाइव नाइन क्या टू से डिविजिबल है? बिल्कुल नहीं है। क्या थ्री से डिविजिबल है? है। कैसे डिविजिबल है? इसको ऐड करिए, फाइव और वन सिक्स, सिक्स और नाइन फिफ्टीन। अगर कोई नंबर थ्री की ऐड करने पे ऐसा आता है जो थ्री की टेबल में आए तो वो नंबर थ्री से डिविजिबल होता है, तो ये भी थ्री से हो जाएगा। थ्री फाइव जा थ्री थ्री जा फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री किसी किसी में आता है? नहीं आता है, तो इसको ऐसे ही कर दीजिए, क्या कर दीजिए फिफ्टी थ्री इंटू वन। तो इसके फैक्टर्स क्या बन रहे हैं देखिए, यहाँ पे अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, तो यहाँ पे एक बन रहा है फोर्टी एट और एक बन रहा है फिफ्टी थ्री। बहुत ध्यान से देखिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे टू फाइव फोर फोर भी आ रहा है, आ रहा है, और इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करने पर फाइव भी आ रहा है। तो हमारा काम हो गया, हमको बीच का जो स्प्लिट the middle term चाहिए वो हमको मिल गया अड़तालीस और तिरेपन। चलिए कर देते हैं। जब हमको चीजें मिल गई हैं तो अब हम उसको सीधे सीधे लगा देंगे, ठीक है। देखिए four n square plus fifty three n minus forty eight n minus six hundred thirty six equal to zero, ठीक है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आप लोगों को कि हो रही है। अब इसके आगे मैं इसको सॉल्व करता हूं, आप लोग देखिएगा।
यहां पर देखिए, यहां पे और यहां पे क्या n common ले लिया गया, तो क्या बचा four n plus fifty three. यहां पे और यहां पे सिर्फ n common हो रहा है तो n बाहर ले लिया, बचा क्या four n plus fifty three. यहां से और यहां से क्या कॉमन लिया जाए कि हमको यही वाला ब्रैकेट दोबारा मिल जाए, तो वो है ट्वेल्व। देखिए माइनस ट्वेल्व अगर हमने जब कॉमन लिया तो क्या बचा यहाँ पे four n plus fifty three is equal to zero. Split the middle term कर रहा हूं मैं, आप लोग को ये अच्छे से आता है, नाइन्थ क्लास में आप लोगों ने इसको पढ़ा दिया और नहीं पढ़ा तो आप लोग देख ही रहे हैं, कोई अलग से तो मैं लगा नहीं रहा हूं, आप लोग जानते हैं क्या क्या हो रहा है यहाँ पे। तो एक ब्रैकेट हमको मिला n minus twelve और दूसरा मिला four n plus fifty three equal to zero. तो अगर हम पहला ब्रैकेट लें तो n is equal to twelve, यानी नंबर ऑफ term कितने आए ट्वेल्व। इस एपी में नंबर ऑफ term कितने आए ट्वेल्व, इस एपी में नंबर ऑफ term कितने आए ट्वेल्व। लेकिन अगर मैं ये वाला ब्रैकेट ले लूं तो क्या होगा four n plus fifty three is equal to zero, तो four n is equal to minus fifty three, तो n is equal to minus fifty three upon में फोर। याद करिए पहला दिन जब हम लोगों ने सीखा था नंबर ऑफ टर्म्स, पहली चीज हम लोगों ने ये कही थी कि नंबर ऑफ टर्म्स कभी भी फ्रैक्शन में नहीं हो सकते, ये हमेशा पॉजिटिव इंटीजर होने चाहिए। क्या ये पॉजिटिव इंटीजर है? नहीं है। तो इसका मतलब n हमारा ये नहीं हो सकता, हमारे n की वैल्यू क्या होगी ट्वेल्व। बहुत ही आसान सा question था बस, लेकिन इसको सॉल्व करने में टाइम लगा और ये question आपके एग्जाम में आ सकता है। question आसान है, पूछा आपसे n गया है, लेकिन n को निकालने के लिए मेहनत मशक्कत करनी पड़ गई, स्प्लिट the middle term का इस्तेमाल करना पड़ गया। हो सकता है आप में से कोई श्रीधराचार्य का formula इस्तेमाल करे, लेकिन करना तो है ही है, सॉल्यूशन तो इसका बड़ा बना। अगर ये आप सोचिए, सोच के देखिए, अगर हमको स्प्लिट the middle term या श्रीधराचार्य ना आता हो तो क्या इसको हम कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे, हम इसको नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए math एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जिसको जो हम लोग पढ़ते हैं, कोई हम नया चैप्टर पढ़ रहे हैं, हमें उसके पीछे की चीजें हमको सारी भले ना आती हो, लेकिन जो मेन मेन पॉइंट है वो हमको आना चाहिए। जैसे यहां पर देख लीजिए, आप लोगों ने split the middle term class ninth में पढ़ा होगा, श्रीधराचार्य आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, क्लास टेंथ की स्टार्टिंग में भी पढ़ा होगा, लेकिन एपी वाला जो चैप्टर है हमारा, ये हमारा स्प्लिट the middle term का तो है नहीं, ये हमारा श्रीधराचार्य का तो है नहीं, लेकिन हमें फिर भी यहाँ पे इसका इस्तेमाल करना पड़ रहा है और आगे भी करना पड़ेगा। तो इसीलिए math में ये हम लोग मान के चलते हैं कि अगर हमको पिछली चीजें नहीं आती हैं तो आने वाली चीजें, आगे की जो चीजें होती हैं उसमें दिक्कत हो सकती है और होती भी है। ठीक, तो ये था हमारा question नंबर फोर। अब हम लोग करते हैं अगला question, आप लोग अपनी बुक में देखते रहिएगा।
नेक्स्ट question है वो हम लोग करने जा रहे हैं question number six. Question number six एक बार फिर से बहुत ही अच्छा question है। देखिए question नंबर सिक्स कह रहा है the first and the last term of an A P are seventeen and three fifty respectively. Question number six कह रहा है the first term and the last term. First term कितना है? The first term of an A P is seventeen, कितना है? सेवनटीन। लास्ट term कितना है? Three hundred fifty respectively. If the common difference is nine, if the common difference is nine, how many terms are there and what are its sum? कितने term है वो बताना है और सम क्या होगा एपी का वो भी हमको बताना है। ठीक है, यहां पे हमको n n पूछा जा रहा है, क्या हमको n हम n निकाल लेंगे? अब आप लोग ये सोच रहे होंगे क्योंकि अगर हमको सम निकालना है तो सम के फॉर्मूले में भी n होता है और सम निकालना भी है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि दोनों चीज हमको एक ही फॉर्मूले से मिल जाए। मतलब देखिए ये वाला formula है, हमसे पूछा गया question में सम निकालो, लेकिन जब हम सम निकालेंगे तो हमको n भी तो चाहिए, ये n भी हमको नहीं पता है। तो अब क्या किया जाए, तो पहले हमको n निकालना है, अब वो भी question में पूछा गया है, तो n कैसे आएगा? याद करिए हमारा सबसे पहला formula, formula हमारा क्या था? A n is equal to A plus n minus one into d. A n is equal to A plus n minus one into d. Nth term वाला formula हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करने जा रहे हैं। Nth term क्या हमको पता है? बिल्कुल पता है। क्या है? Three fifty is equal to, क्या इसी लास्ट term को ही तो हम लोग nth term बोलते हैं, इस लास्ट term को ही तो nth term बोलते हैं, तो हो गया। Is equal to ए, क्या हमको ए पता है question में? बिल्कुल पता है, सेवनटीन प्लस, क्या हमको n पता है? नहीं पता है। क्यों नहीं पता है? वही निकालना है। ठीक है, तो n minus one into d, क्या d पता है? बिल्कुल पता है। D पता है? बिल्कुल पता है। ठीक, अब इसको solve कर लेते हैं। Three fifty is equal to seventeen plus nine n minus nine. ठीक, और solved करते हैं। Three fifty is equal to seventeen में से नाइन जाएगा तो फिर से क्या आएगा? एट प्लस नाइन एन, ये नाइन है, इसको ए मत समझिएगा, नाइन। ठीक, अब इस एट को अगर हम इस तरफ लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा? Three fifty minus eight is equal to nine n. इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा? Three hundred forty two is equal to nine n. अब फिर आप ये बताइए क्या ये नाइन से डिविजिबल है? कटेगा कि नहीं? काट के देखते हैं। नाइन वन जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, कितना बचा, चार और तीन सात, यानी सेवन बचा। उस सेवन को हमको क्या करना है, टू के पास लेके जाना है। उस सेवन को क्या करना है, टू के पास लेके जाएंगे तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा। फिर नाइन की टेबल इतनी बार पढ़िए कि सेवेंटी टू आ जाए, तो वो होता है एट। तो यहां से हमें पता चला कि एन की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी एट। एन की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी एट। ये हमसे पहले चीज जो पूछा गया था इस question में कि एन की वैल्यू क्या होगी, वो हमने निकाल दिया। यहाँ पे क्या हमने एस सम वाले term formula का इस्तेमाल किया, नहीं किया। हमने किसका इस्तेमाल किया, nth term वाले का। लेकिन हमसे सम भी पूछा गया है। सम क्या होगा, sum is equal to n by two bracket में ए प्लस एल। ये वाला formula क्यों लगाया गया, इसलिए लगाया गया क्योंकि हमको लास्ट term पता है। अगर लास्ट term पता नहीं होता तो हम ये वाला formula लगा देते, लेकिन क्योंकि पता है हमारे पास लिबर्टी है, हम ये लगा दिए। ठीक, तो n की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, थर्टी एट अपॉन में टू ब्रैकेट में a, a कितना है यहाँ पे सेवनटीन प्लस एल, एल कितना है थ्री हंड्रेड फिफ्टी। इसको सब काटा तो कितना है नाइनटीन, तो यह है नाइनटीन ब्रैकेट में थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेवन। इसको जब सॉल्व करेंगे आप लोग करके देखिएगा तो आएगा कितना, six nine seven three, six nine seven three, यही आपका आंसर। मतलब हमारे पास कोई एक एपी थी जिसका फर्स्ट term था सेवनटीन, उसका लास्ट term यानी nth term था थ्री फिफ्टी, कॉमन डिफरेंस कितना था नाइन, ये नाइन है, कॉमन डिफरेंस कितना था नाइन। हमसे question में पूछा गया कि एन क्या होगा, तो हमने एन निकाल लिया इस वाले फॉर्मूले से, ठीक है, एन इससे निकाल लिया। फिर हमने जब एन निकाला तो कितना आया थर्टी एट। फिर हमसे पूछा गया कि इस एपी का सम कितना होगा, मतलब जब सारे term को जोड़ दिया जाएगा तो सम कितना आएगा, तो सम कितना आया सिक्स नाइन सेवन थ्री। हमने formula इस्तेमाल किया एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस एल। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये सब समझ में आ रहा होगा। देखिए एक एक चीज, एक एक लाइन बहुत ही डिटेल में आप लोग को एक्सप्लेन की जा रही है यहाँ पे, है ना। और आने वाली जो क्लासेस होंगी उसमें आपको और भी इस इस एक्सरसाइज के question कराए जाएंगे और question के साथ साथ ही आपको सारे कॉन्सेप्ट भी दिए जा रहे हैं। आप लोगों ने एक चीज को ध्यान दिया होगा कि इस चैप्टर में अब तक जितने फॉर्मूलों का इस्तेमाल होना था वो सारे चैप्टर का फॉर्म सारे formula का इस्तेमाल हो चुका है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, question ले रहे हैं और उस पर वो formula अप्लाई करके देख रहे हैं। इससे होगा क्या कि आपकी तैयारी में थोड़ी तेजी आएगी। आपको अब सीखना नहीं है कि भैया ए क्या होगा, एन क्या होगा, डी क्या होगा, ये सब आप लोग जान चुके हैं। इस क्लास के शुरू होने से पहले ही आप लोग ये सब चीजें जानते थे, जानते थे ना। तो अब क्या करना है आपको, सिर्फ question उठाना है, formula आपको पता है, formula आपको याद रखना है। एक कॉपी बना लीजिए जिसमें आप लोग math के जितने भी फॉर्मूले आप लोग चैप्टर वन से लेके पूरी बुक में सॉल्व करेंगे, जितने भी फॉर्मूले आएंगे उसको एक जगह पे लिखते रहिए, formula नहीं भूलना है। अक्सर होता क्या है कि जब हम लोग बोर्ड के पेपर देने जाते हैं तो थोड़ा बहुत प्रेशर रहता है, थोड़ा बहुत प्रेशर रहता है, उस प्रेशर के चक्कर में छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं, छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं। लेकिन अगर आप किसी एक काम को कई बार करे रहेंगे तो क्या होगा, गलती होने के चांसेस कम हो जाएंगे। एक कहावत है कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, मतलब आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतने ही आप परफेक्ट होते चले जाएंगे। लेकिन मैं ये मानता हूं कि प्रैक्टिस मेक्स इंप्रूवमेंट, लेकिन अगर आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो आप में क्या होगा, अच्छी अच्छी आदतें, आपका उद्धार होगा। मतलब आप जो पहले थे उससे अब आप एक कदम आगे चले जाएंगे। तो formula आप लोग सब लोग एक जगह पे लिख लीजिए, फॉर्मूले को डेली आप लोग देखते रहिए ताकि वो आपके दिमाग में चलता रहे, और उसके बाद question उठाइए, सॉल्व कर लिए। अब हम लोग मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, इस चैप्टर के कुछ और question भी उसमें हम लोग करेंगे। तो एक बार फिर से आप सभी का हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।